हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी लाइफ को बहुत एंजॉय कर रहे होंगे। मैं हूं महिमा और मेरे साथ आज हम सॉल्व करेंगे वर्कशीट नंबर 27। आज का विषय है हमारा हिंदी और टॉपिक है रचनात्मक लेखन। पहले मैं आपको रिकॉल करवा दूं कि रचनात्मक लेखन के ऊपर पहली दो तीन वर्कशीट्स हम ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं। उन वर्कशीट्स में आया था कि सबसे पहले रचनात्मक लेखन में कि पत्र क्या होता है और पत्र कितने प्रकार के होते हैं। उसमें हमने पढ़ा था पत्र दो प्रकार के होते हैं, औपचारिक पत्र और अनौपचारिक पत्र। औपचारिक पत्र वो होते हैं जो स्कूल्स में, ऑफिसेस में या किसी अधिकारी को लिखे जाते हैं और हमें उसमें औपचारिकता का ध्यान रखना पड़ता है। और जो अनौपचारिक पत्र होते हैं वो अपने मित्रों को, रिश्तेदारों को और दोस्तों को लिखे जाते हैं और इसमें हम अपनी मन की बात लिख सकते हैं, अपने अनुसार लिखना होता है और इसको, इसमें औपचारिकता का ध्यान नहीं रखना होता है। तो हम पिछले वीडियो में, पिछली वर्कशीट में औपचारिक पत्र डिस्कस कर चुके हैं। आज हम जा रहे हैं अनौपचारिक पत्र डिस्कस करने। तो आज हम अनौपचारिक पत्र पढ़ेंगे और लिखेंगे भी, ठीक है बच्चों। पिछले कार्यपत्रकों में हमने औपचारिक पत्रों को विशेषताओं के बारे में जाना था, यानी कि पिछली की जो वर्कशीट्स थी हमारी, पिछले कार्यपत्रक थे, उसमें हमने औपचारिक पत्र की विशेषताओं को जाना था और उसे लिखने का अभ्यास भी किया था। तो हमने एक पत्र भी लिखा था, याद होगा आपको। इसी प्रकार इस कार्यपत्रक में हम अनौपचारिक पत्र लेखन की विशेषताओं के बारे में जानेंगे और अभ्यास करेंगे। यानी कि यहाँ पर हम एक अनौपचारिक पत्र डिस्कस करेंगे कि उसे कैसे लिखा जाता है और एक पत्र भी लिखेंगे। अनौपचारिक पत्र की महत्वपूर्ण बातें, यानी कि अनौपचारिक पत्र लिखते वक्त हमें किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है वो हम देख लेते हैं। तो देखिए, हमारा पहला टॉपिक है, इसमें व्यक्तिगत सुख दुख और अनुभव का विवरण होता है। क्योंकि ये पत्र अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को, माता-पिता को, सगे संबंधियों को लिखा जाता है, इसलिए हम इसमें अपने व्यक्तिगत दुख सुख, यानी कि हमारे अपने दुख सुख लिख सकते हैं, अपने अनुभव लिख सकते हैं। तो ये सारी चीजों का विवरण इसमें होता है। इसमें तथ्यों के साथ-साथ आत्मिक भावों का भी महत्व दिया जाता है, यानी कि इसमें जो तथ्य लिखे जाते हैं उसके साथ हमारा एक, कह सकते हो कि आप पेरेंट्स को लिख रहे हो, आप अपने भाई बहनों को लिख रहे हो, दोस्तों को लिख रहे हो, तो एक रिलेशन होता है, एक हमारा अफेक्शन होता है इस पत्र में। तो इसलिए यहाँ पे क्या होता है कि आत्मिक भाव भी उत्पन्न होते हैं। जैसे कि आपकी मम्मी आपसे दूर रहती हैं और कई दिनों बाद उनका पत्र मिला यानी लेटर मिला, तो हम पढ़ लेते हैं और हम भावुक भावुक हो जाते हैं, हम रोने लगते हैं, ठीक है। तो इस तरह की चीजें हो जाती हैं। अगला देखते हैं, यह पत्र प्रेम भाव और विचार विमर्श के लिए भी लिखा जाता है। कई बार क्या होता है कि जैसे पापा जी यहाँ पे रहते हैं और आपके बड़े पापा कहीं और रहते हैं या दादाजी कहीं और रहते हैं, तो पापा जी पत्र लिख के उनसे पूछते हैं कि मुझे ये काम करना है, क्या मैं ऐसा करूं, तो हम विचार विमर्श भी कर लेते हैं, ठीक है, बड़ों के साथ। तो ये जो पत्र होते हैं ये प्रेम भाव के साथ विचार विमर्श भी इसमें लिखा जाता है।
इसकी भाषा शैली अनौपचारिक होती है। अनौपचारिक मतलब कि इसकी जो भाषा होती है वो आपको ये नहीं है कि आपको पर्टिकुलर इंग्लिश में या हिंदी में लिखना है, आप अपनी लैंग्वेज के अकॉर्डिंग लिख सकते हो। ठीक है, तो इसकी भाषा शैली जो होती है अनौपचारिक होती है, इसमें औपचारिकता का ध्यान नहीं रखना होता। आइए हम एक अनौपचारिक पत्र के प्रारूप को देखते हैं। एक अनौपचारिक पत्र के प्रारूप को, प्रारूप मतलब होता है एक फॉर्मेट को, तो एक फॉर्मेट आपको दे रखा है अनौपचारिक पत्र का, उसे हम देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले पता, यानी कि जब अनौपचारिक पत्र लिखते हैं तो सबसे ऊपर सबसे पहले अपना पता लिखना पड़ता है। कौन से साइड में? लेफ्ट हैंड साइड में। इस बात का ध्यान रखना है, लेफ्ट हैंड साइड, आपका लेफ्ट हैंड आप ऊपर करके देखो ना, जो लेफ्ट हैंड साइड है उस साइड में सबसे पहले अपना पता लिखना पड़ता है। तो सबसे ऊपर बाईं ओर, बाईं मीन्स लेफ्ट, प्रेषक, प्रेषक मतलब जो पत्र भेज रहा है का नाम व पता लिखा जाता है। तो आप जो पत्र लिख रहा है उसका नाम व पता सबसे ऊपर आ जाएगा। अच्छा, आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जब आप पत्र लिखते हैं, ठीक है, पत्र लिखते हैं, अगर स्कूल के लिए आप अभी पत्र लिख रहे हैं तो इसमें अपना पता लिखेंगे, ठीक है, पर बेसिकली अगर एग्जाम में ये पत्र आ जाता है तो पते की जगह पे आप क्या लिखेंगे? परीक्षा भवन। अपना पता कभी भी नहीं लिखा जाता है। कभी भी किसी भी पत्र में अगर परीक्षा के पर्पज से पत्र लिखा जा रहा है तो उसमें अपना पता आपको नहीं लिखना है। तो पते की जगह आपको क्या लिखना है? परीक्षा भवन। एग्जाम में ये पत्र आएगा तो आपको क्या लिखना है? परीक्षा भवन। जहां पे पता लिखा है उसकी जगह पे आपने परीक्षा भवन लिखना है, अपना पता नहीं लिखना है, ठीक है। या फिर क ख ग भी लिख सकते हो, पते की जगह पे या तो क ख ग लिख दो या फिर परीक्षा भवन लिख दो, अपना पता नहीं लिखना। जब स्कूल के लिए लिख रहे हैं तो अपना पता लिख सकते हैं। नेक्स्ट है दिनांक। जिस दिन पत्र लिखा जा रहा है उस दिन की डेट लिखते हैं, तो दिनांक और दिनांक के आगे आप तारीख लिख दो जिस दिन आप पत्र लिख रहे हो। दिन, दिनांक लिखते वक्त आपको याद रखना है, जैसे कि आप 04 September के लिए लिख रहे हो तो 4 September 2020 आपको पूरा लिखना है। ऐसा नहीं कि 4 ऑब्लिक करके, ऑब्लिक वाली डेट इसमें नहीं लिखी जाती है, तो पूरी डेट लिखनी है आपको। उसके बाद है संबोधन। तो संबोधन क्या होता है? जिस व्यक्ति को पत्र लिखा जा रहा है उसके साथ संबंध के अनुसार संबोधन प्रयोग किया जाता है। जैसे बड़े, बड़ों के लिए पूजनीय, पूज्य, आदरणीय आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। छोटों के लिए प्रेम, प्रियवर, स्नेही आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे संबोधन होता है, जैसे कि प्रिय भाई, प्रिय मित्र, ठीक है, तो इस तरह के शब्द होते हैं। पापा मम्मी को लिखा जा रहा है तो आदर, आदरणीय पिताजी, ठीक है, या पूजनीय पिताजी, तो इस तरह के शब्दों का प्रयोग किया जाता है बड़े और छोटे के अनुसार शब्द, ठीक है। उसके बाद है अभिभावक, अभिवादन। अभिवादन मतलब होता है कि जब हम जिसको पत्र लिखते हैं पहले हम उसका क्या करते हैं, संबोधन करते हैं। संबोधन एक तरीके से जैसे हाय हेलो करते हैं ना, उस तरीके से संबोधन हो गया। उसके बाद हम अभिवादन करते हैं, यानी कि जिसको पत्र लिखा जा रहा है उसके साथ संबंध के अनुसार, जैसे कि आदर, प्रणाम, चरण स्पर्श, नमस्ते, नमस्कार, मधुर प्यार, इस तरह के शब्दों का प्रयोग करते हैं। अभिवादन मतलब जैसे कि ग्रीट करना किसी को, इंग्लिश में कहते हैं ना ग्रीट करना, कोई आपके घर पे आता है तो बोलते हैं ना नमस्ते अंकल, ठीक है, किसी के घर आप जाते हैं तो बोलते हैं नमस्ते अंकल। तो बिल्कुल इसी तरीके से अभिवादन लिखना है यहाँ पे। अभिवादन में जैसे कि सादर प्रणाम, चरण स्पर्श, अगर बड़ों के लिए लिख रहे हैं, अगर छोटों को लिख रहे हैं तो प्यार लिखते हैं, ठीक है।
उसके बाद है पांचवा। पांचवा पॉइंट क्या कहता है? मुख्य विषय। ये मुख्य विषय में आप अपनी पूरी डिटेल डिस्क्रिप्शन लिखेंगे, जो भी आपका मुख्य विषय है। मुख्य विषय में मुख्यतः तीन अनुच्छेदों में विभाजित करना चाहिए, यानी कि अगर आपका पत्र बहुत बड़ा है तो उसको थ्री पार्ट्स में डिवाइड करके आप यानी कि तीन पैराग्राफ में लिख सकते हैं। आगे देखिए, पहले अनुच्छेद की शुरुआत कुछ इस प्रकार होनी चाहिए, यानी कि जब पहली जो आपका पैराग्राफ है, दो या तीन लाइन की जो पहली पैराग्राफ होती है, आप उसमें क्या लिखेंगे? उसमें लिखेंगे हम या मैं यहाँ कुशल हूँ, आशा करता हूँ कि आप भी वहां कुशल होंगे। तो ये होता है हमारे अनौपचारिक पत्र की शुरुआती लाइन जो ये होनी चाहिए। इसके आगे देखिए दूसरे अनुच्छेद में जिस कारण पत्र लिखा गया उस बात का उल्लेख किया जाता है, यानी कि सेकेंड पैराग्राफ से आप अपनी बात बताएंगे कि आपने पत्र क्यों लिखा है, तो उसका रीजन आप एक्सप्लेन करेंगे। ठीक है, तीसरे अनुच्छेद में समाप्ति से पहले कुछ वाक्य अपने परिवार व संबंधियों की कुशलता के लिए लिखने चाहिए, जैसे कि मेरी तरफ से बड़ों को प्रणाम, छोटों को आशीर्वाद व प्यार आदि, इस तरह के शब्दों का प्रयोग किया जाता है। तो उसके बाद है समाप्ति, अंत के प्रेषक संबंध, जैसे आपका पुत्र, आपकी पुत्री, आपकी भतीजी आदि। ठीक है, प्रश्न, अपनी बहन को पत्र लिखकर योगासन के लिए प्रेरित कीजिए। तो आपको यहाँ पे एक तो यहाँ आपको अपनी बहन को पत्र लिखना है और पत्र लिख के उसको योगासन के बारे में बताना है, यानी कि योगासन के महत्व को बताना कि योगासन से हमें क्या फायदे होते हैं। पत्र का फॉर्मेट आपको मेंशन किया गया है, यहाँ पे पत्र का फॉर्मेट देखना है, फिर इसके बाद मैं अभी पत्र आपको लिखना सिखाऊंगी। तो सबसे पहले पता, यहाँ पे अपना पता लिखना है। तो मैंने आपको क्या बताया था कि पते की जगह पे आपको क्या लिखना है, पते की जगह पे अभी आप एक स्कूल के लिए लिख रहे हो तो आप यहाँ पे अपना पता लिख सकते हो, बट एग्जाम में आपको अपना पता नहीं लिखना। पते की जगह पे एग्जाम में आपको एग्जामिनेशन हॉल लिखना है, यानी कि परीक्षा भवन लिखना है, या फिर आप क ख ग भी लिख सकते हो। सबसे बेहतर ऑप्शन है आपको एग्जाम में परीक्षा भवन लिखना है। आगे देखिए दिनांक, दिनांक में आपको डेट डालनी है। संबोधन, संबोधन में बहन को लिख रही हो तो प्रिय बहन, ठीक है। उसके बाद है अभिवादन, अभिवादन में आप लिख सकते हो अपने, जैसे कि छोटी बहन है तो छोटे बहन के अनुसार अभिवादन लिखेंगे। जैसे मैं यहाँ कुशल से हूँ, आशा करती हूँ तुम भी वहाँ कुशल से होगी, ठीक है। इसके आगे ये हमारा हो गया अभिवादन। इसके बाद मुख्य विषय, यानी इसी के आगे वाली लाइन से हमारी शुरू हो जाएगी मुख्य विषय जो हमें लिखना है। उसके बाद लास्ट जो आपका समाप्ति हो जाएगी, तो मेरी तरफ से बड़ों को प्रणाम और छोटों को आशीर्वाद व प्यार, ठीक है। तो ये हो गई आपकी समाप्ति। और लास्ट में आपको मेरी प्रिय बहन, समाप्ति में क्या लिखेंगे, मेरी प्रिय बहन और फिर उसका नाम, ठीक है। मेरी सॉरी समाप्ति में क्या होगा, मेरी आ, तुम्हारी बहन और अपना नाम। समाप्ति में क्या हो जाएगा, तुम्हारी बहन और अपना नाम, ठीक है। तो अपना नाम लास्ट में आ जाएगा। तो ये है आपका पत्र का फॉर्मेट। चलिए देख लेते हैं आज का पत्र। ये है पत्र, अपना पता, अपना पता मैंने इसलिए खाली छोड़ दिया कि यहाँ पे आप अपना पता लिखना, अपना पता नहीं, वर्ड नहीं लिखना, अपना पता, सीधा पता लिखना है, ठीक है, सीधा पता। उसके बाद देखिए दिनांक 4 September 2020, तो ये हो गया हमारा दिनांक। प्रिय बहन, बहन की जगह पे जो डॉट डॉट है यहाँ पे अपनी बहन का नाम लिखना है, ठीक है, जिसको आप पत्र लिख रहे हो। आप यहाँ पे खाली भी छोड़ सकते हो डॉट डॉट डाल के, इसका मतलब अगर आप अपनी बहन का नाम नहीं लिखना चाहते हो तो इसको खाली भी छोड़ सकते हो। एग्जामिनेशन हॉल में बहन का नाम दिया गया होगा, आपको अपनी बहन का नाम नहीं लिखना।
बहुत प्यार। नीचे देखो, मैं यहाँ कुशल से हूँ, आशा करती हूँ तुम भी वहाँ कुशल से होगी। मुझे माँ से पता चला कि तुम परीक्षा की तैयारी बहुत अच्छे से कर रही हो, लेकिन पढ़ाई के साथ साथ अपनी सेहत का ध्यान रखना भी बहुत जरूरी है। स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही करना उचित नहीं है। एक अच्छे स्वास्थ्य शरीर और स्वस्थ मस्तिष्क के लिए योगासन करना बहुत जरूरी है। योगासन से शरीर में रक्त संचार सुचारू रूप से होता है, शरीर सुंदर एवं सहिष्णु बनता है। सहिष्णु मतलब जो बहुत सारी चीजों को झेल सकता है, सह सकता है, तथा पाचन शक्ति बढ़ जाती है। शरीर की दुर्बलता को दूर करने में योगासन किसी औषधि से भी उत्तम है। योगासन से तुम्हारी जीवन उत्साह एवं स्फूर्ति का संचार होगा। तो योगासन से तुम में जीवन उत्साह बढ़ेगा और स्फूर्ति का संचार होगा, यानी कि आप कह सकते हो कि आप एक्टिव रहेंगे काफी ज्यादा। आगे देख लेते हैं, मुझे पूरा विश्वास है कि तुम योगासन को अपनी दिनचर्या में जरूर शामिल करोगी, मेरी बात और मेरी बात पर ध्यान दोगी। आगे देखो, मेरी तरफ से बड़ों को प्रणाम और छोटों को आशीर्वाद व प्यार। तुम्हारी बहन क ख ग। अपना अपना नाम नहीं लिखना यहाँ पे, यहाँ पे किसका नाम लिखना है? क ख ग। क्यों लिखना है? क्योंकि एग्जाम में आपको दिया गया होगा कि आपका नाम ये है, तो जो नाम आपका दिया गया होगा वो क ख ग की जगह आएगा, और जो आपकी बहन का नाम दिया गया होगा वो वहां पर आएगा। ठीक है, तो कहीं भी कभी भी पत्र लिखते हैं एग्जामिनेशन हॉल में तो अपना नाम, अपने परिवार वालों का नाम, अपना एड्रेस, अपना फोन नंबर कभी भी मेंशन नहीं करते हैं। अगर आपने ऐसा किया तो आपका एग्जाम कैंसिल हो सकता है। तो इस बात का आपको बहुत ज्यादा ध्यान रखना है कि अपनी चीजें नहीं मेंशन करनी होती है। जब आप स्कूल में, अभी जैसे आप स्कूल में ये सबमिट करोगे वर्कशीट, इसलिए आप यहाँ पे अपना नाम लिख सकते हो, ठीक है, अपनी बहन का नाम लिख सकते हो, एड्रेस लिख सकते हो, बट एग्जाम में नहीं करना है। एड्रेस की जगह पे एग्जाम में क्या लिखना है? परीक्षा भवन। बहन का नाम, आपका नाम एग्जाम में दे रखा होगा, नहीं दे रखा है तो क ख ग, ठीक है, नहीं दे रखा है तो क ख ग, समझ गए। चलिए, मैं हूं महिमा और आपसे लेती हूँ विदा, फिर मिलेंगे अगली वीडियो।